तो देखिए आज हम लोग जो स्टार्ट करेंगे Physical Geography स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। तो ये जो है बिल्कुल ही साइंटिफिक टॉपिक है। क्या है? साइंटिफिक टॉपिक है। यहाँ पर रटा रटाया कुछ भी नहीं है, यहाँ पर कंसेप्चुअल चीज़ें चलेंगी। जो हिस्ट्री में होता है कि रटा रटाया कि जो घटनाएँ घट गई वो घट गई, ठीक है। यहाँ पर ऐसा नहीं होता। यहाँ आप एक कंसेप्ट पढ़ोगे वही पता चलेगा अगले समय या किसी अलग जगह उसका अपोजिट हो रहा होगा या उसी, उसी, वही, उसी तरह की चीज़ होगी, लेकिन उसमें कुछ डिफरेंसेज आ जाएंगे। तो यहाँ पर बहुत ही शांत मन से और साइंटिफिक वे से चीज़ों को समझते हुए चलना है, ठीक। तो देखिए कहने को तो Physical Geography है, लेकिन हम लोग जो पढ़ते हैं क्या है, Geography. तो Geography को जब हम लोग Geography पढ़ते हैं तो Geography को दो हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं। एक हिस्सा कर देते हैं इंडियन Geography, ठीक है, और दूसरा हिस्सा कर देते हैं Physical Geography. तो इंडियन Geography में हम लोग स्पेसिफिकली इंडिया के बारे में पढ़ते हैं। तो उसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं, इंडिया को पांच हिस्सों में डिवाइड कर पांच उसके फिजिकल करेक्टर बना देते हैं। जैसे नॉर्थ में माउंटेन्स, उसके बाद प्लेन्स, नॉर्थ से फिर साउथ की तरफ पढ़िए तो सबसे पहले नॉर्थ में क्या मिलेंगे, माउंटेन्स, तो हिमालयन माउंटेन्स। तो हिमालयन माउंटेन्स में पढ़ते हैं ट्रांस हिमालय, हिमालय, और फिर हिमालय में पढ़ते हैं क्या, सही, ग्रेटर हिमालय, उसके बाद फिर मिडल हिमालय, फिर शिवालिक। मिडल हिमालय में फिर हम लोग पीर पंजाल रेंज, अरे फिर क्या कहते हैं, पीर पंजाल के बाद आते हैं नागा टिब्बा रेंज, उसके बाद फिर वो सब मिडल हिमालय के हिस्से हैं, पीर पंजाल, नागा टिब्बा और क्या कहते हैं ये नेपाल हिमालय, ये सब पढ़ते हैं। और फिर आ जाते हैं कहाँ, पूर्वांचल हिल्स में। तो वहाँ पूर्वांचल में लोग गारो, खासी, जयंतिया, अबोर हिल्स, पटकाई बूम, ये सब देखते हैं। तो इस तरह से हम लोग क्या पढ़ते हैं, माउंटेनियस रीजन इंडिया का पढ़ते हैं। उसके बाद फिर पढ़ते हैं हम लोग क्या, वहाँ से निकलने नदियाँ, या यूं कहिए कि हम लोग पढ़ते हैं फिर प्लेन्स, नॉर्दर्न प्लेन्स। तो नॉर्दर्न प्लेन्स में हम लोग क्या पढ़ते हैं, पूरा का पूरा यूपी, बिहार, बंगाल और उधर पंजाब वगैरह में। तो उसमें हम लोग थ्री इंडस, थ्री रिवर बेसिन्स पढ़ते हैं, Indus river basin, Ganga river basin और ब्रह्मपुत्रा रिवर बेसिन, ये पढ़ते हैं।
क्या कि इन्हीं इन्हीं नदियों ने नॉर्दर्न प्लेन को बनाया है। फिर हम लोग प्लेट्यू पढ़ते हैं, तो प्लेट्यू में हम लोगों ने देखा कि मालवा प्लेट्यू है, छोटा नागपुर प्लेट्यू है, और ये डेक्कन प्ले जिसको डेक्कन ट्रैप के रूप में देखते हैं। फिर हम लोग पढ़ते हैं क्या, वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, उसमें नीलगिरी माउंटेन, सह्याद्री रेंज, आ, आ, क्या कहते हैं, अनाईमुडी, कार्डमम हिल्स, वो सब पढ़ते हैं। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपको बताई जा चुकी है। उधर फिर थार का डेजर्ट भी पढ़ते हैं। तो इस तरह से, और फिर कोस्टल प्लेन्स, और फिर हम लोग क्या पढ़ते हैं, भारत के आइलैंड जिसमें अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप। इस तरह से हम लोग इंडिया को डिवाइड करके पढ़ते हैं इंडिया की Geography को। ठीक है, तो नॉर्थ से साउथ ये होता है पढ़ाई का तरीका। तो इंडियन Geography को हम लोगों ने पढ़ रखा है, जिसमें हम लोगों ने हिमालय पढ़ रखा है, प्लेट्यू पढ़ाया, उसके बाद माउंटेन्स में आपको हिमालयन माउंटेन्स पढ़ाया, फिर वेस्टर्न घाट पढ़ाया, ईस्टर्न घाट पढ़ाया, उसके बाद प्लेट्यू पढ़ाया। जब नॉर्दर्न प्लेन्स को पढ़ाना हुआ तो नॉर्दर्न प्लेन्स के समय ही आपको भारत के रिवर बेसिन, तो इंडस रिवर, गंगा रिवर और ब्रह्मपुत्रा, फिर गंगा के साथ यमुना, यमुना की ट्रिब्यूटरी, उसके बाद फिर नीचे आया था हम लोगों ने नर्मदा को देखा, तापी को देखा, कृष्णा को देख, गोदावरी को, कृष्णा को, कावेरी को, इन पेन्नार को, इन सभी नदियों को देखा, उड़ीसा में वो महानदी वगैरह सबको देखा। तो इस तरह से हम लोगों ने वो सारी चीज़ें पढ़ ली। लेकिन उसके बाद भी तो ये तो भारत पर है, भारत की ज़मीन पर है सब कुछ जो हम लोग के साथ इम्पैक्ट करता है। हाँ, इंडियन मानसून भी उसी में पढ़ा। तो ये सब चीज़ें तो हम लोगों ने देखा। अब क्या होता है कि आप क्या करते हो, आप के ऊपर बहुत सी चीज़ों का इफेक्ट पड़ता है, क्लाइमेट का, बादल का, ये सूरज की रोशनी का। कभी कहते हो आज बादल है, कभी कहते हो आज बारिश हो रही है, कभी कहते हो आज कोहरा है, फॉग है। तो ये सब घटनाएं कैसे होती हैं, इन सब घटनाओं के पीछे क्या लॉजिक है। भाई एटमॉस्फेयर है तो ये एटमॉस्फेयर किस तरह का है, इसमें कौन कौन सी गैसें हैं, इस एटमॉस्फेयर को है क्यों ये, इसके होने ना होने से क्या इम्पैक्ट पड़ेगा हमारे ऊपर और बाकी जो है। ये एटमॉस्फेयर हर समय एक जैसा बिहेव क्यों नहीं करता, कभी किसी तरह बिहेव करता है, कभी किसी तरह का बिहेवियर हो जाता है। आखिर इसमें ये बदलाव आते कहाँ से हैं, ये बदलाव होते कैसे हैं, इन सब चीज़ों को जब पढ़ा जाता है जिसके ऊपर, जिससे हम हम लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारे ऊपर इम्पैक्ट आता हो, भाई आखिर ये साइक्लोन कहाँ से आ जाते हैं, ये तूफान कैसे आ जाता है। साइक्लोन के बारे में आप देख रहे हो कि हमेशा अरेबियन सी से कई बार आप साइक्लो साइक्लोन आजकल टकरा रहे हैं, बंगाल की खाड़ी से साइक्लोन आते हैं और टकराते हैं, सुनामी आ जाती है, अर्थक्वेक आ जाता है, वॉल्केनिक इरप्शन होता है। तो आखिर ये सब चीज़ें कैसे हो रही हैं, तो बारिश कैसे हो रही है, क्लाउड कैसे बन रहा है, इन सब चीज़ों को जब पढ़ते हैं तो वही है Physical Geography. यानी कि हमारे आसपास जो कुछ भी फिजिकली नेचुरली घटित हो रहा है, जो घटनाएँ घट रही हैं और उनका फिजिकल इम्पैक्ट पड़ रहा है, वही Physical Geography है। तो इसका Syllabus पहले देखिए, समझिए। देखिए सबसे पहला जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें पढ़ते हैं जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी क्या है? जियो का मतलब होता है जमीन, भूमि। तो इस जमीन ये कैसे बनी, ये अर्थ कैसे बनी, इस अर्थ के बनने के पीछे की कहानी क्या है। ये भाई ये यूनिवर्स बना ना, ये यूनिवर्स हमने पढ़ा था बिग बैंग थ्योरी, इसका मतलब कि भाई कहीं से यूनिवर्स बना, उसमें पढ़ा कि बाद में उस यूनिवर्स में, ए, में क्या हुआ, अर्थ का निर्माण हुआ, सन का निर्माण हुआ, बाकी प्लैनेट्स बने, फिर उस अर्थ पर लाइफ कैसे आया, वो लाइफ कैसे आगे बढ़ी, तो और उसमें फिर हमने देखा सियाल कैसे बना, सीमा कैसे बना, ये टेक्टोनिक प्लेट्स कैसे, ये समुद्र कैसे बने, ये सारी कहानी हम लोगों ने पढ़ी। इसी को जियोमॉर्फोलॉजी कहते हैं। तो इस जियोमॉर्फोलॉजी में आपने क्या-क्या पढ़ा? आपने पढ़ा ओरिजिन ऑफ द यूनिवर्स, ये पढ़ा, ये सब नोट डाउन कीजिए। देखिए ये बहुत ज़रूरी है आपको Syllabus जानना। जिस तरह से आपको Syllabus लिखवा रहा हूँ ये आप नोट डाउन कीजिए और इसी क्रम में पढ़ेंगे तो फ़ायदा मिलेगा। ओरिजिन ऑफ द यूनिवर्स, उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा अर्थ एंड लाइफ, ये सब टॉपिक्स हैं। इसके बाद पढ़ा इंटीरियर ऑफ द अर्थ, जिसमें मैंने आपको बताया क्रस्ट, मेंटल, कोर, कोर के दो part, outer core, inner core, उसमें भी फिर मैंने आपको सारे पार्ट्स बताए थे, बताया था ना लिथोस्फीयर वगैरह सब, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़े। उसके बाद हमने पढ़ा the origin and formation of the कॉन्टिनेंट्स। तो उसमें हमने देखा था कि कैसे पहले पेंजिया था, पेंजिया से फिर टूट कर North America, South America, Pangaea पहले ते, एक सी टेथिस सी का निर्माण हुआ तो उससे फॉल्ट बना, यानी ब्रेकेज क्रैक्स आए, क्रैक्स आए तो गोंडवाना और अंग, अंगारा। फिर उसके बाद हमने देखा कि एक तरफ नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका, फिर देखा आ, आ, वो क्या कहते हैं यूरे आ, बाकी बचा हुआ, तो फिर वहाँ से हमने देखा कि अच्छा बचे हुए में से अफ्रीका टूटा, फिर बाद में देखा कि इंडिया यानी इंडियन सबकॉन्टिनेंट और ऑस्ट्रेलिया टूटा और अंटार्कटिका, तो अंटार्कटिका उधर चला गया, इंडियन सबकॉन्टिनेंट बहते फ्लो करते करते जाकर यूरेशिया से टकराया और हिमालय बना। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। तो कैसे एक सारे कॉन्टिनेंट बने वो हम लोगों ने देखा था, पढ़ा था। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि तो वही कॉन्टिनेंट कैसे ड्रिफ्ट करते हैं, तो हमने उसको किस में पढ़ा, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में पढ़ा कि कैसे सारे कॉन्टिनेंट फ्लो किए और कैसे एक दूसरे से इतने दूर चले गए। आखिर सब पेंजिया जब एक था तो क्यों एक, तो उसमें हमने देखा कैसे अर्थ का रोटेशन उसमें के लिए बहुत जिम्मेदार है। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद हम लोगों ने देखा कन्वेक्शन करंट थ्योरी, ये सी में देखा था। उसके बाद हम लोगों ने देखा थ्योरी ऑफ सी बेड, या सी बेड ना करके सी फ्लोर लिखिए, सी फ्लोर स्प्रेडिंग। ठीक, उसके बाद हम लोगों ने और क्या देखा, उसके बाद हम लोगों ने देखा थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स, इसके बाद वॉल्केनिज्म, अगर वहाँ नहीं देखा तो यहाँ पर पढ़ लेंगे वॉल्केनिज्म को। उसके बाद अर्थक्वेक, ये क्यों आते हैं, कैसे आते हैं, क्या इनका कंडीशन होता है, कैसे नापा जाता है, वो सारी चीज़ें। उसके बाद वेदरिंग, वेदरिंग हम लोगों ने देखा कि कैसे young fold mountains, fold mountains में कन्वर्ट हो जाते हैं। वेदरिंग के बाद इरोजन, और इसके बाद हम लोगों ने देखा था लैंड फॉर्म्स, अलग-अलग जो तरह के जो लैंड्स बनते हैं वो सब चीज़ें हम लोगों ने किसमें, जियोमॉर्फोलॉजी में पढ़ा। इस जियोमॉर्फोलॉजी के बाद जो अगला टॉपिक है वो टॉ-, उसका नाम है क्या, क्लाइमेटोलॉजी।
क्या नाम है? क्लाइमेटोलॉजी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो क्लाइमेटोलॉजी से आपको नाम ही समझ में आ रहा हो कि क्लाइमेट के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? क्लाइमेट के बारे में। अब क्लाइमेट के बारे में पढ़ने का मीनिंग क्या हुआ? क्लाइमेट के बारे में पढ़ने का सिंपल सा मीनिंग है कि क्लाइमेट का मतलब है कि हमारे आसपास सराउंडिंग, और हमारे आसपास सराउंडिंग क्या है? एटमॉस्फेयर है। अगर इस एटमॉस्फेयर को बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया तो समझिए हम लोग उस क्लाइमेट के बारे में जान लेंगे। भाई आज आ, आ, कब ठंडी पड़ती है, कहाँ पर कितनी ठंडी पड़ती है, कितने समय के लिए ठंडी पड़ती है, कब कितनी गर्मी पड़ती है, कहाँ पर कितनी गर्मी, हमेशा हम लोग क्या करते हैं, क्लाइमेट इज चेंजिंग, क्लाइमेट बदल रहा है, ये सारी चीज़ें आजकल डिस्कशन में चलती है ना। तो हमने क्या किया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का सिद्धांत लेकर आए, उसके लिए कॉन्फ्रेंस ऑफ मीटिंग्स पार्टीज चलती हैं, 28 हो चुके हैं सीओपी। ये सब चीज़ें भी इसी के लिए तो हो रही है, क्लाइमेट के लिए ही, कि क्लाइमेट को कैसे बेहतर बनाया रहे, इसमें जो चेंजेज हो रहे हैं वो चेंजेज ना हो इतनी तेज़ी से। क्लाइमेट बदलेगा लेकिन हमारी वजह से क्लाइमेट बहुत तेज़ी से बदल रहा है और उसमें एडप्टेशन की रेट स्लो है, इसकी वजह से ज़्यादा नुकसान हो देखने को मिल रहा है। अर्थ का टेम्परेचर लगातार बढ़ता चला जा रहा है, तो अर्थ का टेम्परेचर तो हमेशा बढ़ता ही रहा है, क्योंकि उससे पहले तो अर्थ पर क्या था, चारों तरफ बर्फ ही बर्फ थी, आइस एज तो था ना। उसके बाद जब वो आइस खत्म हुई तो फिर अलग तरह का लाइफ शुरू हुआ। तो अर्थ पर तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, लेकिन जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसमें क्या हो रहा है कि जो स्पीड ऑफ टेम्परेचर इंक्रीज है उसकी स्पीड बढ़ गई। मान लीजिए टेम्परेचर, कोई गाड़ी चल रही, कोई कार चल रही है 40 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से, तो क्लाइमेट तो चेंज होना ही होना है, टेम्परेचर तो बढ़ना ही बढ़ना है, 40 किलोमीटर पर आवर से उस कार को चलना ही चलना है। लेकिन आपने कोई एक ऐसा फोर्स इस पर एक्स्ट्रा ऐड कर दिया कि अब इसकी रफ्तार हो गई 60 किलोमीटर पर आवर, जो आपके लिए नुकसानदेह है, आपके एक्सीडेंट का कारण बन सकती है। आप इस 60 किलोमीटर प्रति घंटा को नहीं झेल सकते, ये आपके लिए नुकसानदेह है। तो आप क्या करोगे, आप ये जो 20 किलोमीटर प्रति रफ्त किलोमीटर पर घंटा की स्पीड जो ये रफ्तार चेंज हुआ है, क्या करोगे, इसको, इस फोर्स को कम करने की कोशिश करोगे। तो ये जो चेंजिंग फोर्सेज है, इन फोर्सेज को कम करने के लिए ही हम लोग क्या, किसकी बात करते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं।
ठीक है, तो उन सब चीज़ों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे कहाँ पर, इन्वायरमेंट में। कहाँ पर करेंगे, इन्वायरमेंट में। लेकिन उससे पहले हमें ये समझना तो पड़ेगा ना कि आखिर ये सब चीज़ें होती कैसे हैं, ये सब चीज़ें होती कैसे हैं। जब हम उसको समझेंगे तो फिर उनके होने का जो रीज़न है उसको कंट्रोल कर लेंगे तो वो चीज़ें होंगी नहीं। तो इस क्लाइमेट को समझने सबसे पहले क्या समझना होगा, हमें अपने एटमॉस्फेयर को समझना होगा। तो एटमॉस्फेयर को समझने क्या पढ़ते हैं, composition and structure of atmosphere. क्या पढ़ना पड़ेगा हमें, अपने एटमॉस्फेयर के कंपोजिशन को और इसके स्ट्रक्चर को समझना पड़ेगा, composition and structure of the atmosphere. इसके बाद जब ये पढ़ लेंगे तो फिर इसमें एक टर्म पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे distribution of temperature and heat budget. तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर, तो हमें पता है कि अर्थ पर क्या होता है, कहीं भी मतलब देखा जाए तो किसी भी दो जगहों पर, जैसे आज अगर इंडिया में जो टेम्परेचर है, क्या यही टेम्परेचर नॉर्थ अमेरिका में भी होगा, क्या यही टेम्परेचर ऑस्ट्रेलिया में भी होगा? इंडिया में जब गर्मी पड़ रही है तो साउथ वाले हेमिस्फीयर में ठंड क्यों पड़ रही है? इंडिया में जब ठंड पड़, जब इंडिया में ठंड पड़ रही है तो साउथ वाले में गर्मी पड़ रही है, वहाँ पर टेम्परेचर हाई है। हम लोग यहाँ बैठे हुए अभी ठंड हो रही है, कहीं अभी साउथ इंडिया में चले जाइए तो वहाँ पर लोगों को क्या करना पड़ा होगा, इस जनवरी के इकतीस जनवरी में भी वो लोग पंखा चला रहे होंगे, फैन चला रहे होंगे, दोपहर के टाइम पर एसी चलाना पड़ रहा होगा। तो आखिर ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर, ये टेम्परेचर इस तरह से कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, क्यों हो रहा है, हर जगह अलग-अलग टेम्परेचर क्यों लग आ रहा हो रहा है, ठीक है। और हीट बजट, तो बजट से आप समझते हो ना कि जैसे हम लोग देश का बजट होता है, घर का बजट होता है, क्या होता है, कहाँ से इनकम आई और कहाँ इनकम खर्च हुई, उसी के हिसाब किताब को क्या कहते हो, हीट बजट कह, अपना घर का बजट कहते हो कि भाई हम इस महीने इतना रुपए कमा रहे हैं और इतना मही-, रुपए खर्च कर रहे हैं, इतना रुपए बचा रहे हैं, उसे वो कहते हो ना कि ये हमारे घर का बजट है। जब देश के लिए कहते तो देश का बजट है। तो यहाँ किसका बजट है, हीट का, कि सन से हमारे पास कितनी एनर्जी आई, कितना हमने यूज किया और कितना हमने वापस रिफ्लेक्ट कर दिया, उसी का हिसाब किताब जब हमने जोड़ा तो उसी को कहते हैं हीट बजट। क्योंकि सन हमें क्या देता है, हीट देता है, और सन के हीट की वजह से ही क्या है, अर्थ पर लाइफ है, अगर सन की हीट खत्म हो जाए तो लाइफ खत्म हो जाएगी। सन अगर खत्म हो जाए, सन की रोशनी आना बंद हो जाए अर्थ पर, तो क्या होगा? लाइफ एग्जिस्ट ही नहीं करेगी, खत्म हो जाएगी। तो यही हीट बजट है कि सन कितना हीट देता है अर्थ को, अर्थ उसमें से कितना हीट लेकर यूज करती है, कितना लौटा देती है, कि आप पूरा ले लेती है, पूरा लौटा देती है, कि कुछ लेती है कुछ लौटाती है, वो हम लोग इस टॉपिक में समझेंगे। तो वही हीट बजट है ये। तो टेम्परे तो इस हीट बजट के पर टेम्परेचर भी डिपेंड करेगा या टेम्परेचर के बेसिस पर हीट बजट डिपेंड करेगा, इनको समझेंगे। फिर हम लोग एक टर्म पढ़ेंगे प्रेशर एंड विंड सिस्टम, कि हम हमने फिजिक्स में पढ़ा है क्लास नाइन टेंथ में कि जब एयर कहीं पर भी है तो वो क्या करती है, एयर हो चाहे कोई भी हो, वो क्या करता है, प्रेशर एग्जर्ट करता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, वही प्रेशर होता है। तो हमारी अर्थ भी क्या, हमारे एयर भी क्या करती है, जगह जगह प्रेशर इंप्लीमेंट करती है। उस प्रेशर के डिफरेंस से क्या होता है, कहीं उस अगर कहीं पर प्रेशर कम है, कहीं पर प्रेशर ज़्यादा है, तो उसको कंपनसेट करने के लिए क्या करती है, विंड फ्लो करने, यानी कि एयर फ्लो करती है। जब वो एयर फ्लो करती है तो उससे उसी एयर के फ्लो को क्या कहते हैं, विंड कहते हैं। और जब वो एक आ, हर जगह एक अलग अलग तरह की एयर फ्लो करती है, कभी पूरब से पश्चिम तो कभी उत्तर से दक्षिण, टाइम टू टाइम, तो एक सिस्टम सा बन जाता है। उसी सिस्टम को हम लोग विंड सिस्टम कहते हैं। तो वो हम लोग पढ़ेंगे कैसे। आपने बचपन में पढ़ा होगा कि हॉर्स ट्रेड विंड्स, तो ट्रेड विंड्स, तो ये सब क्या है, कोल्ड विंड्स, तो आपने पढ़ा होगा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर हम लोग समझेंगे इत्मीनान से। इसी में और भी कई तरह की आती हैं, लोकल विंड्स भी आ जाएंगी इसी में, परमानेंट विंड्स भी आएंगी, कंडीशनल विंड्स भी आएंगी। उसके बाद आता है, पढ़ते हैं हम लोग कंडेंसेशन एंड प्रेसिपिटेशन। कंडेंसेशन प्रेसिपिटेशन, तो कंडेंसेशन और प्रेसिपिटेशन का मतलब क्या हुआ? सिंपल सा मतलब है कि भैया जब अर्थ पर हीट यानी कि सूर्य की रोशनी पड़ेगी तो क्या होगा, जो भी वाटर है वो इवेपोरेट करेगा। इवेपोरेट करेगा तो उसकी वजह से क्या होगा, कुछ दूरी तक ऊपर जाएगा तो वो इवेपोरेट करे जो होगा कंडेंस करके क्लाउड बनाता है। जब क्लाउड बनाता है तो फिर एक ऐसा कंडीशन है कि उस क्लाउड से वाटर फॉल नीचे होता है, तो कभी वाटर गिरता है तो कभी बहुत ही ठंड हो गई तो क्या गिरा, बर्फ गिरने लगी। कभी बर्फ के बड़े बड़े टुकड़े गोले गिरने लगते हैं तो उसको थंडर स्टॉर्म कह देते हैं, सॉरी हेल स्टॉर्म कहते हैं। क्या कहते हैं, हेल स्टॉर्म कहते हैं। और जब वही बहुत पतले पतले छोटे छोटे क्रिस्टल और फुहारे के रूप में गिरता है तो उसको स्नोफॉल कहते हैं। और वही जब वाटर ड्रॉपलेट्स में गिरता है तो उसको रेनफॉल कहते हैं। तो ये इवेपोरेशन, कंडेंसेशन, प्रेसिपिटेशन कैसे दूसरे रिलेटेड है वो देखेंगे। तो कंडेंसेशन में क्या देखेंगे, क्लाउड्स कैसे बनते हैं। कंडेंसेशन में क्या देखेंगे, क्लाउड्स कैसे बनते हैं और कितने टाइप के क्लाउड्स होते हैं। क्लाउड्स भी एक दो नहीं, सात तरह के क्लाउड्स होते हैं। तो और हर तरह, तरह के क्लाउड से बारिश भी नहीं होती। तो किस तरह के क्लाउड से क्या मौसम पर इफेक्ट आता है, किससे बारिश होती है, किससे नहीं होती, वो सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे डिटेल से। उसके बाद इन्हीं प्रेशर की वजह से ही क्या होते हैं, साइक्लोन्स आते हैं और एंटी साइक्लोन्स आते हैं। तो एंटी साइक्लोन्स की घटना तो बहुत कम होती है, लेकिन साइक्लोन्स की घटना तो बहुत दिन। और इन्हीं साइक्लोन्स को अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नामों से आते हैं। कहीं पर इसको टाइफून कहते हैं, कहीं पर इसको हरिकेन कहते हैं, ठीक है, कहीं पर इसको किस, भारत में इसको साइक्लोन के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से इसके अलग-अलग नाम हैं। आप सुनिएगा न्यूज़ में कि अमेरिका में हरिकेन आया है, तो जो साइक्लोन है उसको हरिकेन कहते हैं। जापान में उसको टाइफून कह देते हैं, ठीक है। हम लोग इंडिया में और बाकी जगह पे उसको साइक्लोन कहते हैं। इसके बाद साइक्लोन के बाद एक और टर्म आता है जिसको हम लोग कहते हैं जेट स्ट्रीम। तो ये जेट स्ट्रीम एक परमानेंट एयर फ्लो है जो अर्थ के ऊपरी हिस्से में हमेशा होता रहता है, उसको भी हम लोग समझेंगे और फिर पढ़ेंगे। इन सब की वजह से क्या हो को मिलाकर क्या कहते हैं, वेदर, यानी कहीं पर एक जगह और बहुत बड़े एरिया में लंबे समय तक के को मिलाकर कहते हैं क्लाइमेट। तो ये इतना क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ेंगे, जिसमें मेन हम लोग का ये इतने सारे, अब इसके अंदर भी कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स आएंगे तो वो वहाँ पर जैसे जैसे टॉपिक्स को पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे डिस्कस करेंगे। तो जियोमॉर्फोलॉजी हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। क्लाइमेटोलॉजी से शुरुआत करेंगे। क्लाइमेटोलॉजी के बाद जब अगला टॉपिक रहेगा वो रहेगा ओशनोग्राफी।